हाई अब्रिवान सो बहुत बच्चे कंफ्यूज थे डेली नुवर्सिटी का CSAS पोर्टल फेज वन की रजिस्ट्रेशन हम कब तक कर सकते हैं लास्ट डेट कब तक है तो मेरे बाई चिंता छोड़ दर एडू क्याप्टन आपके साथ है मैं प्रॉपर पूरी डेट शीट ही देख कर आ गया हूं CSAS पोर्टल की यहार आप देख सकते हो जो हमारा फेज वन जो लॉंच हो है वो आज 14 जून को लॉंच हुआ है अब उसके बाद आप यह देख रहो CSAS लॉंच फोर फेज टू फेज टू क्या है यह वही टाइम है जब आपको आपकी प्रेफरेंसिस ड जून और यह डेटशीट वो है जो खुद डेली उनुवसरिटी के वी सी ने जो है आज लाइव कॉन्फरेंस के अंदर बताया था तो यहां पर लास्ट वीक ऑफ जून के अंदर उन्होंने फेज टू स्टार्ट करने के लिए कहा है अब यहां पर होता क्या है यूजुली कि जब आपका फेज वन खत्म होता है उसके बाद फेज टू जो है वो स्टार्ट होता है बट कभी कबार यह भी होता है कि बच्चों की बहुत दिमांड होती है तो आपका फेज टू जब स्टार्ट होता है तो फेज वन को कुछ दिन के लिए करेक्ट करने के लिए उसको ओपन कर देते हैं ठीक है तो अभी आपको ये मान के चलना है कि लगबग आपका जो है 30 जून के आसपास जो है फेस्ट वो स्टार्ट हो जाएगा तो उससे पहले पहले मतलब कि आपका 27-26 जून के आसपास जो है आपका फेस्ट वन खत्म होता हुआ दिखरा होगा देन उसके बाद Delhi University की जो seats आपको अलॉट होंगी वो second week of July से आपको अलॉट होनी शूब हो जाएगी और लगबग देर महिना जो है इसके अंदर जाएगा क्योंकि आप देख सकते हो 16 अगस्ट से Delhi University का academic session जो है वो स्टार्ट होगा August 16 मतलब 15 अगस्ट के बाद आप जो है होंगे देन उसके बाद end में आपका spot round भी होगा उसके अंदर भी जो है टाइम जाता है यहां पर आप यह देख सकते हो पीजी रिजिस्ट्रेशन पीएचडी रिजिस्ट्रेशन और बीटेक के तीन कोर्स डेली उनिवर्सिटी ने इस साल स्टार्ट किये हैं जो की last week of June से स्टार्ट हो रहे होंगे हलाकि यह हमारे मतलब का नहीं है तो मैं इसको कर देता हो इस तरीके से औरेंज हमें जो यहां पर मेजर देखना है हमारा launch one की जो डेट है वह 14 जून है और 27-26 तक यह खतम हो रहा होगा वही हमारा phase 2 जून एंड में वह बिल्कुल स्टार्ट हो ज लेंगी I hope आगो clarity मिली होगी description box के अंदर इसका link डलवा रहा हूँ महां से download कर लेजेगा good luck bye bye